हेलो एवरीवन, आज है थर्टींथ नवंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं ईजी ट्रिप प्लानर्स के बारे में। देखिए 41 रुपीस का शेयर है, आज भी यहाँ पर गिरावट बनी है। अभी दो दिन पहले, तीन दिन पहले 45, 46 तक गया था ये शेयर और उसके बाद देखा जाए तो लगातार गिरावट बन रही है। बातचीत करेंगे वीडियो में क्योंकि कुछ चल रहा है यहाँ पर, पर्दे के पीछे बहुत कुछ चल रहा है, तो उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस भी करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए 41 रुपीज़ का शेयर है ईजी ट्रिप प्लानर या EaseMyTrip कह लो आप इसको। और आज भी यहाँ पर एक परसेंट की गिरावट है। एक महीने में देखो तो थर्टी एट रुपीज़ से फोर्टी फोर पर गया था, लेकिन एक्चुअली में जो इंट्राडे में पैंतालीस रुपये से भी ऊपर ये गया था, उसके बाद लगातार यहाँ पर गिरावट बन रही है, लगातार यहाँ पर गिरावट हमें देखने को मिल रही है। इवन अगर आप पिछले एक साल का भी ग्राफ देख लो तो एक चीज़ पता चलेगी कि जब भी ये जब भी ये पैंतालीस की रेंज में गया है, एक प्रॉफिट टेकिंग आई है, वापस ये थर्टी सेवन थर्टी एट पे गया है, वापस वहाँ से अटेम्प्ट करा है, तेज़ी करे मतलब तेज़ी आई है, वापस से गया है। और इसको ले इससे पहले भी जब मैंने वीडियो बनाया था और तब मैंने ये चीज़ कहा ज़रूर था कि जब तक फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स रुपीज़ का लेवल ये तोड़ता नहीं है तब तक थोड़ा सा संभलने की ज़रूरत है यहाँ पर, क्योंकि अगर वो लेवल तोड़ेगा तो पचास के लक्ष्य देखने को मिलेंगे, लेकिन अगर जब तक उस लेवल को नहीं तोड़ पाता है तो वापस ये thirty seven, thirty eight, thirty nine के रेंज में डेफिनेटली आपको नज़र आएगा। और शॉर्ट टर्म में ये इसी के आसपास अटका हुआ है। और ये जो आप दो सौ से नीचे देख रहे हो उसकी जो वजह है वो है कि बोनस भी दिया था इन्होंने, ठीक है, स्प्लिट भी हुआ था, जिसके चलते ये एडजस्ट हुआ है यहाँ पर। और जहाँ तक बात करी जाए ईजी ट्रिप प्लानर के बारे में, देखो स्मॉल कैप कंपनी है ये, पचास का पीई है इसका, जो इसका मार्केट कैप है वो सात हज़ार तीन सौ करोड़ के आसपास का है, पचास का पीई है। और आप इसको उतना सस्ता नहीं कह सकते हैं, लेकिन उतना महंगा भी नहीं है ये, ठीक है। तो यहाँ पर से अगर मान लीजिए कि वापस ये थर्टी सेवन थर्टी एट की रेंज में जाएगा तब डेफिनेटली ये थोड़ा सा सस्ता ज़रूर हो जाएगा, लेकिन अगर ये पैंतालीस रुपये की रेंज में है, फोर्टी थ्री फोर्टी फाइव की रेंज में है, तब ये सस्ता नहीं है, तब बल्कि गिरावट के चांसेस वहाँ से ज़्यादा देखने को मिलेंगे, प्रॉफिट टेकिंग के चांसेस ज़्यादा देखने को मिलेंगे, क्योंकि वहाँ पर एक रजिस्टेंस बैठा ज़रूर है। और जहाँ तक इनके डिविडेंड्स की बात करो तो दो हज़ार इक्कीस में पे किया था, उसके बाद पे नहीं किया, बाईस तेईस में कोई डिविडेंड पे नहीं किया है। और देखो मेरे हिसाब से अभी करना भी नहीं चाहिए, रीज़न कि कंपनी पहले प्रॉफिट कमाए अच्छा खासा। यहाँ पर सबसे अच्छी बात है इनके नंबर, सितंबर क्वार्टर में जो नंबर्स इनके वो काफ़ी अच्छे रहे। मुझे लगता है कि एक सौ चालीस करोड़ से भी ज़्यादा का इनका रेवेन्यू रहा, जो कि पिछले साल इसी क्वार्टर में एक सौ आठ करोड़ का था और पिछले क्वार्टर में एक सौ चौबीस करोड़ का था। और अभी देखो जनरली जो नंबर्स होते हैं वो दिसंबर में बहुत अच्छे आते हैं, तो कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेशन अभी दिसंबर क्वार्टर से और ज़्यादा बढ़ चुकी है कि जब सितंबर क्वार्टर में ही एक सौ चालीस करोड़ का रेवेन्यू दिखाया है तो दिसंबर क्वार्टर में तो फेस्टिवल भी है, वर्ल्ड कप भी रहा और कई सारी न्यू ईयर की जो पार्टीज़ वगैरह कह लो वो भी है यहाँ पर, तो लोग ज़्यादा निकलेंगे उस दौरान।
जो कि बड़ी बात होगी। बुकिंग्स वगैरह ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी। तो वहाँ पर रेवेन्यू मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि दिसंबर में अच्छे आएंगे। और जहाँ तक प्रॉफिट्स भी देखिए तो अच्छे हैं, 47 करोड़ का इन्होंने मुनाफा कमाया, जो कि पिछले साल 28 करोड़ का था और पिछले क्वार्टर में 26 करोड़ का था। तो ये अच्छी चीज़ें हैं कि भाई नंबर्स डेफिनेटली स्ट्रॉन्ग नंबर इन्होंने अपने रिप्रेजेंट करे हैं, जो कि अच्छी बात है। लेकिन कुछ नेगेटिव चीज़ें भी हैं, और नेगेटिव चीज़ें यहाँ पर जो है वो है प्रमोटर्स की घटती हुई शेयर होल्डिंग। देखो दो ही क्वार्टर में प्रमोटर ही एक लौते ऐसे थे जो बेच रहे थे यहाँ पर बड़ी बड़ी क्वांटिटीज़ में। 74.90% की जो होल्डिंग थी वो घट के 71.30 पर आई, अभी 65.54 पर आई। अभी देखना होगा कि अगले क्वार्टर में जब अपडेट होगा तो प्रमोटर ने वापस से होल्डिंग कम ना कर दी हो, एक भी शेयर गिरवी नहीं है। और जो खरीदारी करे वो पब्लिक खरीदारी कर रही है। प्रमोटर ने जो जितने भी शेयर्स बेचे ऑलमोस्ट वो सब पब्लिक नहीं खरीदे हैं। 20% की जो होल्डिंग है, 20.06% की होल्डिंग 29.74 पर आ गई। एफ I से तो एक्चुअली में बिकवाली करी है, 2.54 से घटकर 2.30 पर आए हैं ये। इवन म्यूचुअल फंड्स की भी अगर हम देखेंगे तो उन्होंने भी एक्चुअली में बिकवाली करी है, 0.64 से घटकर 0.06 पर आए। इवन म्यूचुअल फंड लगातार बेच रहा है यहाँ पर, 0.64 से घट के 0.14 पर आए, फिर 0.06 पर आए। म्यूचुअल फंड भैया एग्जिट की तैयारी कर रहा है यहाँ पर, ये समझ लो आप। इंश्योरेंस वालों के पास 2.34% की होल्डिंग देखने को मिल रही है और लंबे समय से ही इसी को होल्ड कर रहे हैं। तो देखा जाए तो एफ आईज बेच रहा था, म्यूचुअल फंड्स बेच रहा था, रिटेल लोग खरीद रहे थे यहाँ पर। और, और यहाँ पर पब्लिक में मैं कह दूँ कि रिटेल इन्वेस्टर्स भी होते हैं और कई सारी अदर पार्टीज होती है, और अदर पार्टीज में बहुत सारे ऑपरेटर भी छुपे होते हैं। तो देखो ऑपरेटर के निशाने पर भी ये शेयर है, उसमें कोई शक की बात नहीं है। अभी मैं कह दूँ ऑपरेटर के निशाने पर भी है ये शेयर। ऑपरेटर इसको नीचे भी लेकर आएंगे, ऊपर भी लेकर जाएंगे, याद रखिएगा इस चीज़ को। लेकिन जो बहुत ही स्ट्रेंज चीज़ हो रही है यहाँ पर, जिसके बारे में मैं मेनली इस वीडियो में बात करना चाहता हूँ, वो है बल्क डील। ये थोड़ी सी स्ट्रेंज चीज़ है मेरे लिए। अगर आप यहाँ पर देखो तो 8 नवंबर 2023 को HRTI private limited है, उन्होंने इतने शेयर्स बेचे, ठीक है, 1 करोड़ 1 लाख से भी ज़्यादा के शेयर्स इन्होंने बेचे। किस प्राइस पर? तो 44.81 रुपीस के प्राइस पर बेचे, ठीक है। लेकिन फौरन उसी दिन 10 पैसा कम प्राइस पर 44.71 पर वापस से इन्होंने ऑलमोस्ट 94 लाख शेयर खरीद लिए। तो ये थोड़ा सा स्ट्रेंज चीज़ है कि इन्होंने मतलब अगर आपको खरीदना ही था तो बेचे क्यों? और ये पहली बार नहीं हुआ है, सेम चीज़ 16 अक्टूबर को भी हुई थी। S W capital private limited को लेकर अगर आप देखोगे तो उन्होंने 42.72 रुपीज़ पर यहाँ पर इक्विटी बेची थी, कितनी? 87,79,000 के आसपास की, ठीक है। और वापस से 42.07 पर कम दाम पर खरीदारी भी करी थी यहाँ पर। और कितने शेयर्स खरीदे? Sixty three lakh forty five thousand के आसपास के। तो ये थोड़ा सा स्ट्रेंज केस है यहाँ पर कि पता नहीं वॉल्यूम को ज़्यादा पंप अप करने के लिए हो रहा है किस तरीके से, लेकिन ये हो रहा है, ये बल्क डील में है। नाम अगर अलग होता तो मैं मान लेता कि चलो भाई ठीक है, किसी ने बेचा किसी ने खरीदा, लेकिन सेम कंपनी, सेम कंपनी की तरफ से ये हो रहा है। तो ये थोड़ा सा यहाँ पर स्ट्रेंज मुझे लग रहा है, ये मेरा ओपिनियन है, बाकी मर्जी आपकी है। इसके अलावा EaseMyTrip को लेकर मैं कहूँ तो मुझे लगता है कि इनके दिसंबर क्वार्टर अच्छे होंगे, मार्च क्वार्टर भी इनके मतलब दिसंबर जितने अच्छे नहीं लेकिन एटलीस्ट हाँ डिसेंट होंगे वो नंबर्स। तो मैं यही कहूँगा कि अभी के लिए तो देखो एक सपोर्ट लेवल thirty seven thirty eight rupees का है, वहाँ पर जाएगा डेफिनेटली आपको बाइंग लौटती हुई नजर आएगी वहाँ से। लेकिन जैसे ही वापस से बाइंग लौटेगी ऊपर की तरफ जाएगा, वापस 43 44 के रेंज में जैसे ही वो जाएगा एंटर करेगा, एक प्रॉफिट टेकिंग भी वहाँ से शुरू हो जाएगा। शॉर्ट टर्म का मुझे ये लगता है कि ऐसा होगा। लॉन्ग टर्म में हो सकता है कि जब ये लगातार अच्छे नंबर रिपोर्ट करना शुरू करे तो एक टाइम ऐसा भी आएगा कि ये 45 रुपीज़ का जो लेवल है उसको तोड़ कर 50 पे भी जाएगा, लेकिन वो कब होगा ये कोई नहीं कह सकता, लंबा टाइम भी लग सकता है, ठीक है। या फिर पॉसिबिलिटी ये भी है कि 37 रुपीज़ का लेवल तोड़ के ये वापस 32 से भी जाए, ये भी चांसेस है, ठीक है। तो ये होगा, सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहाँ पर है वो देखें। रिस्की ज़रूर है ये शेयर, लेकिन अगर कंपनी लगातार अपने नंबर अच्छे रिप्रेजेंट करती है तो एक अच्छी चीज़ होगी इनके लिए। तो यही मेरा मानना है, बाकी मर्जी आपकी है। इसके अलावा एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको 20% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स हैं यहाँ पर, जिनमें से एक है कि जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स है वो क्या खरीद रहे हैं, उनका पूरा पोर्टफोलियो आपको यहाँ पर मिल जाएगा क्वार्टर ऑन क्वार्टर अपडेट के साथ। ये वही लोग हैं जो शेयर बाजार में बड़ा गेम खेलते हैं, ये वही लोग हैं जिनके पोर्टफोलियो में आपको भर भर के स्मॉल कैप मिड कैप मिल जाएंगे। तो देर किस बात की है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Coupon Code का फ़ायदा उठाना भूलिएगा नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और ईजी ट्रिप प्लानर के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.